दोस्तों आज है संडे और मैं हाजिर हूं नया Sunday Comment Box लेकर, जहां होंगे आपके सवाल और मेरे जवाब। तो गाइस ज्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं, बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों पहला क्वेश्चन है ममता पांडे जी का। इनका कहना है कि सर क्या मैं दो मेल रैबिट रख सकती हूँ, क्या वो बड़े होकर एक दूसरे को नुकसान पहुँचा सकते हैं? तो ममता जी आप दो मेल रैबिट बिल्कुल रख सकती हैं और जब तक वो दोनों एक साथ रहेंगे उनके बीच कोई फीमेल रैबिट नहीं आएगी, वो दोनों एक दूसरे से फाइट नहीं करेंगे। हाँ वैसे थोड़ा बहुत फाइट तो सभी रैबिट करते हैं, पर उससे उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। दूसरा क्वेश्चन है मनीष कुमार शाह जी का। इनका कहना है कि क्या हम दो फीमेल रैबिट रख सकते हैं? तो भाई आप दो फीमेल रैबिट रख सकते हैं। फीमेल रैबिट भी एक साथ होने पर थोड़ा मोड़ा फाइट करती हैं, पर फिर वो एक साथ ही रहने लगती हैं। अगला क्वेश्चन है वैशाली तनेजा जी का। इनका कहना है मेरे रैबिट के बेबी मर जाते हैं, प्लीज कुछ सजेस्ट कीजिए। तो सिस्टर खरगोश के बच्चे क्यों मर जाते हैं, इस पर मैंने कई वीडियो बनाया हुआ है, Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जरूर देख लेना। और मेरा सजेशन आपको यही है कि जब भी आपकी मादा खरगोश प्रेग्नेंट हो, बच्चे देने वाली हो, तब आप उसका अच्छे से ध्यान रखें, बच्चों को नेस्ट बॉक्स में रखें और दोनों टाइम दूध पिलाने की पूरी कोशिश करें, जिससे बच्चों के 99% चांस मरने का कम हो जाएगा। अगला कमेंट है साई हाईटेक नर्सरी। इनका क्वेश्चन है सर मुझे पता नहीं चल रहा मारी मादा कब बच्चा कब देगी, मतलब कब बच्चे देगी। तो उसके लिए आपको सिर्फ वेट करना है, क्योंकि अगर आपको ये मालूम नहीं है कि आपकी मादा खरगोश कब प्रेग्नेंट हुई है तो फिर आप 30 से 32 दिन अपने हिसाब से वेट कर लो। जब वो अपने फर निकालने लगे और नेस्टिंग करने लगे तब समझ जाना है कि अब आपकी मादा खरगोश बच्चे देने के करीब पहुंच चुकी है। और जब तक वो बच्चे ना दे दे आपको बहुत जल्दबाजी नहीं करनी है और ना ही उतावला होना है, सिर्फ वेट करना है। ओके, अगला कमेंट है रैबिट स्टेंट फाइव। इनका कहना है मेरे खरगोश मीटिंग नहीं कर रहे हैं, इस पर भी एक वीडियो डालो। तो भाई इस पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप मेरे चैनल पर देख लो, और फिर भी मैं बहुत जल्दी इस टॉपिक पर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। ओके गाइस, अगला कमेंट है प्रदीप धुरिया जी का। इनका कहना है सर मेरी खरगोशनी बिल बना ली, उसमें बोरा के टुकड़े भर दिए हैं, वो बच्चे कब देगी? तो भैया प्रदीप जी, कभी कभी मादा खरगोश दस दिन या फिर पाँच दिन पहले ही नेस्टिंग करने लगती है, लेकिन बच्चे वो बत्तीस दिन की प्रेगनेंसी पूरा हो जाने पर ही देती है। तो इसके लिए आपको जरा भी घबराना या टेंशन नहीं लेना है, वो प्रेगनेंसी का टाइम पूरा हो जाने पर बच्चे जरूर देगी, बस आपको थोड़ा और वेट करने की जरूरत है। I hope कि मैं जो कह रहा हूँ आप समझ पा रहे होंगे। अगला क्वेश्चन है J S B S B N S B S N. इनका कहना है शायद हमारा खरगोश मादा दो बेबी काऊ दैसीस हा। गाइस इनका कहने का मतलब है कि सर हमारी मादा खरगोश ने दो बच्चे क्यों दिया है? तो भैया मादा खरगोश एक बच्चा भी देती है और नौ बच्चा भी देती है और बारह बच्चे भी दे सकती है। तो इसमें आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है नेक्स्ट टाइम ज़्यादा बच्चे दे, क्योंकि ज़्यादातर मादा खरगोश नॉर्मली दो से सात बच्चे तक ही देती है। अगला क्वेश्चन है अभिषेक पांडे जी का। इनका कहना है भाई रैबिट को कैसे पता करें कि वो प्रेग्नेंट है? तो अभिषेक भाई जी इसके रिगार्डिंग मैंने कई वीडियो बनाया है, Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख लेना, हंड्रेड परसेंट आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगला कमेंट है उमर गेमिंग फोर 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 का। इनका कहना है कि सर मेरी मादा खरगोश मेरे घर के कोने में बार बार जा रही है, डर इस बात का है कि वहाँ रैट यानी चूहे हैं। तो भैया मैंने इस पर भी वीडियो बनाया हुआ है और एक बार फिर बता देता हूँ कि अगर घर में चूहे ज़्यादा हैं और रैबिट वहाँ पर मौजूद हैं तब चूहे हंड्रेड परसेंट रैबिट को नुकसान पहुँचा सकते हैं, इसलिए खरगोश को चूहों से बचाने की टोटल जिम्मेदारी आपकी है। और गाइज अगला क्वेश्चन है तारबियत भट्ट। इनका कहना है कि भैया खरगोश को रस्सी बांध सकते हैं? तो तारबियत जी खरगोश एकदम अपनी बॉडी को फ्री रखने वाला जानवर होता है, जो किसी भी चीज़ को अपने ऊपर रखना पसंद नहीं करता है, इसलिए आप उसे रस्सी वगैरह बिल्कुल भी ना बांधें। मेरे हिसाब से खरगोश को रस्सी बांधना बिल्कुल भी नहीं चाहिए। बाकी गाइस आप लोगों की क्या राय है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना कि खरगोश को रस्सी बांधना चाहिए या नहीं। और गाइस आपके मन में भी रैबिट से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। और गाइस वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए गाइस मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।